हेलो फ्रेंड्स, तो आज के लंच बॉक्स में हम ढेर सारी सब्जियों के साथ में नाश्ता बनाएंगे जो कि हेल्दी होने के साथ साथ में टेस्टी भी है और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाता है। तो आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में देंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने गाजर ली है, शिमला मिर्च है, प्याज है और एक लौकी का टुकड़ा है। लौकी यहाँ पे मैंने साबुत नहीं ली है, टुकड़े में इस तरह से कट करके लिया है। अब हम क्या करेंगे कि सब्जियों को पहले काट लेंगे। तो सबसे पहले हम प्याज को कट कर लेते हैं और प्याज को हमें मोटा-मोटा नहीं काटना है, एकदम बारीक बारीक इसे पतला पतला काट लेना है। उसके बाद हम इसे क्या करेंगे कि इसे ना हाथों से इस तरह से अलग-अलग कर देंगे। इसके जो टुकड़े हैं ना, तो ऐसे कर देने से प्याज हमारी एकदम अलग-अलग हो जाएगी और जब हम इसका नाश्ता बनाएंगे ना तो वो बीच-बीच में मोटी-मोटी सी नहीं रहेगी। ये देखिए, तो इस तरह से हम प्याज को काट लेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर एक ग्रेटर ले लिया है और इससे हम सब्जियों को कद्दूकस करेंगे। तो इसका जो मोटा वाला होल होता है उससे आप कद्दूकस करें। अगर आप चाहें तो यहाँ पर सब्जियों को एकदम बारीक बारीक लंबा लंबा काट भी सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। और अगर आप इस तरह से कद्दूकस करते हैं तो बहुत ही कम टाइम में ये सब्जियां हमारी तैयार हो जाती हैं। ये देखिए, मोटे वाले होल से कद्दूकस करने पर ना जैसे हम एकदम बारीक बारीक काटते हैं उस तरह से हो जाता है। ये देखिए, तो बहुत कम टाइम में ये सब्जियां हमारी कट जाती हैं। अब इसके बाद हमने ले ली है लौकी और उसे भी कद्दूकस कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बच्चे अलग से सब्जियां नहीं खाना चाहते हैं। आप जब भी कोई नाश्ता बनाते हैं तो उसमें सब्जियों को इस तरह से ऐड करके बनाइए, तो ऐसे वो सब्जी खा भी लेंगे और नाश्ता भी उन्हें बहुत पसंद आएगा। अब देखिए, यहाँ पर लौकी भी हमने कद्दूकस कर ली है। इसके बाद ले ली है शिमला मिर्च। तो शिमला मिर्च को आप चाहें तो बारीक बारीक काट भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च को भी कद्दूकस कर ही लिया है। ये थोड़ी सी बारीक हो गई थी, लेकिन कोई बात नहीं। ये देखिए, तो इस तरह से हम शिमला मिर्च को भी कद्दूकस कर लेंगे। अब इसके बाद हम ले लेते हैं एक बोल और इसमें जो सब्जियां हमने काट के रखी थी वो डालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने प्याज ले ली है। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं गाजर। इसके साथ में हम डाल देंगे लौकी जो हमने कद्दूकस की थी और फिर डाल दिया है इसमें शिमला मिर्च। अब हम क्या करते हैं, इसमें डाल देंगे राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा। तो वन फोर्थ कप चावल का आटा है और वन फोर्थ कप हम इसमें बेसन डालेंगे। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे नमक और थोड़ा सा हम इसमें चिली फ्लेक्स भी डालेंगे। फिर यहाँ पर हमने ले लिया है चाट मसाला और सारी चीज़ों को अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। हम इसमें और मसाले ऐड नहीं करेंगे। और यहाँ पर हमने चावल का आटा और बेसन भी कम ही यूज़ किया है। हम इसमें सब्जियों की क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे। अगर आप चाहें तो चावल का आटा और बेसन को आप ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कम ही यूज़ किया है।
अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका बैटर तैयार करेंगे। तो पानी भी हमें एक साथ में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि यहाँ पर हमें इसका बैटर पतला नहीं बनाना है, थोड़ा सा हम थिक ही बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप पानी इसमें डाला है और बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसमें हम ऊपर से लगभग दो से तीन चम्मच पानी और ऐड कर देंगे। फिर उसके बाद आप हाथों से चाहे स्पून से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें और सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। और अगर आप तुरंत नाश्ता बनाते हैं तो आप इसमें पानी डालें, और अगर आप थोड़ा देर में बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा पानी कम ही डालें, क्योंकि नमक डाला है तो नमक भी पानी छोड़ता है। तो बैटर हमें गीला बिल्कुल भी नहीं करना है, हमें बैटर एकदम गाढ़ा बनाना है। तो यहाँ पर मैंने लगभग दो से तीन चम्मच पानी और डाल दिया है और बस अब इतना बैटर हमारा जो है वो बनकर तैयार है। तो बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। अब इसके बाद हम तवा गर्म करेंगे और हाई फ्लेम पे तवा गर्म करके और गैस की फ्लेम को हम एक बार के लिए लो पे कर देंगे। उसके बाद इस पर हम ऑयल लगाएंगे और फिर जो हमने बैटर तैयार किया था वो स्पून की हेल्प से हम इस पर रखेंगे। तो यहाँ पर हम वन टेबल स्पून बैटर रखते हैं। हम बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नाश्ता नहीं बना रहे हैं, जैसे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बनाते हैं तो कोशिश करिए कि छोटा ही बनाइए ताकि बच्चों को खाना भी इजी रहे और वो आराम से खा भी लें। तो देखिए बस एक चम्मच बैटर लिया था। अब इस तरह से हम तवा पर लगभग तीन से चार बना ही लेंगे। अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप दो बना लीजिए, अगर नहीं है तो आप इस तरह से छोटा-छोटा आप बना सकते हैं। तो स्पून की हेल्प से आप इस तरह से आप बनाइए और गैस की फ्लेम को आप लो पे रखिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने चार बना लिया है और स्पून से एकदम इसे बहुत मोटा हम नहीं रखेंगे और बहुत पतला भी नहीं करेंगे। दूसरा साइड पे हम ऑयल लगाएंगे और फिर इसे हम दोनों साइड पे सेकेंगे। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो पे रखें और उसके बाद आप इसे सिकने दें। और एक साइड पे आप सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसे सेकें और इतनी देर में ये एक साइड पे अच्छी तरह से सिक जाएगा। बहुत ज़्यादा देर इसे सेकने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो ये जलने लग जाएगा, फिर इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अब हम दूसरे साइड पे भी ऑयल लगा लेते हैं और इसे हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। और फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये टेस्टी और हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और इस तरह से बहुत ही कम टाइम में और ढेर सारी सब्जियों के साथ में आप ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप इसमें और कोई सब्जी ऐड करना चाहते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बने रहिएगा मेरे चैनल पे नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए और भी बहुत सारी लंच बॉक्स की रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.